दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम टोटल छह शेयर्स को कवर करने वाले हैं। MotherSon Sumi, HFCL, TTML, साथ ही साथ IRCTC, जहां पर डिविडेंड के लिए अब आपके पास आखिरी मौका है। और इन्हीं सब के साथ में एक और शेयर्स को यहां पर कंसीडर करने वाले हैं, जिसके अंदर आपको वन इस टू टेन के रेशो का स्प्लिट यहां पर कंपनी ने अनाउंस कर दिया है और जिसकी रिकॉर्ड डेट भी यहां पर निकल कर आ चुकी है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के और बात करते हैं सबसे पहले शेयर्स के बारे में, जहां कल सबसे ज्यादा रिटेल इन्वेस्टर्स का फोकस रहने वाला है। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं MOTHERSON SUMI सिस्टम लिमिटेड के बारे में, जहां इस शेयर्स ने पिछले पांच ट्रेडिंग सेशन में लगभग साढ़े पांच परसेंट तक के शानदार रिटर्न्स बनाकर दिए हैं। अगर कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर्स की भी बात करी जाए तो कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर्स भी बहुत ही शानदार यहां पर हमें देखने को मिले हैं। अल्टीमेटली कल के दिन आपको इसके अंदर एक बड़ा टारगेट इसलिए देखने को मिल सकता है, एक प्राइस अनलॉकिंग इसलिए देखने को मिल सकती है क्योंकि MOTHERSON SUMI ने रिसेंटली अपनी एजीएम के आउटकम्स यहां पर डिक्लेयर कर दिए हैं, जिसमें जो दो बड़ी अपडेट्स निकल कर आई थी, कंपनी जो यहां पर लोन्स की बात निकल कर आई थी 1100 करोड़ रुपए के लोन की, और साथ ही साथ कंपनी की जो एनुअल जनरल मीटिंग यहाँ पर हो गई है तो कंपनी ने जो डेढ़ रुपये पर शेयर का फाइनल डिविडेंड भी यहाँ पर डिक्लेयर किया था वो भी अब आपके बैंक अकाउंट में क्रेडिट होने के लिए स्टार्ट है। तो जी हाँ दोस्तों, इस एजीएम के आउटकम्स के बाद ही यहाँ पर MOTHERSON SUMI के अंदर आपको शानदार ब्रेकआउट कल के ट्रेडिंग सेशन में देखने को मिल सकता है। बात कर ले HFCL लिमिटेड के बारे में तो HFCL लिमिटेड का शेयर्स भी नेक्स्ट वीक में यहाँ पर बहुत ज़्यादा लाइमलाइट में रहने वाला है, क्योंकि यहाँ पर अगर HFCL लिमिटेड की बात करी जाए तो जैसा कि आपको मैंने डिटेल में यहाँ पर एक्सप्लेन भी किया था कि HFCL लिमिटेड के अंदर कैसे आपको ऑपरेटर का गेम देखने को मिल रहा है और रिटेल इन्वेस्टर्स के हाथ से माल छीना जा रहा है। डिटेल में विद एग्जाम्पल मैंने आपको यहाँ पर बताया था कि लोअर सर्किट की लिमिट पर आपको यहाँ पर कितने नंबर ऑफ शेयर्स बाय देखने को मिले थे लास्ट ट्रेडिंग सेशन में। तो यही ऑपरेटर का गेम आपको कल के ट्रेडिंग सेशन में भी देखने को मिल सकता है। लेकिन अब आपको क्या स्ट्रेटेजी लेकर चलना है, अगर आपने HFCL लिमिटेड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो डेफिनेटली आप यहां पर 30 सितंबर 2021 तक अपनी पोजीशन को 100% होल्ड करके रख सकते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि 30 सितंबर 2021 के दिन ऐसा क्या खास है जिसके बाद HFCL के अंदर आपको नए टारगेट हिट होते हुए देखने को मिल सकते हैं। तो अगर मैं आपको बताऊं तो HFCL लिमिटेड की 30 सितंबर 2021 के दिन कंपनी की थर्टी फोर्थ एनुअल जनरल मीटिंग यहां पर होने वाली है, जिसमें कंपनी की तरफ से कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए जा सकते हैं, लाइक फंड रेजिंग से रिलेटेड, कंपनी के जो आने वाले प्रोजेक्ट्स हैं उनसे रिलेटेड, और साथ ही साथ HFCL लिमिटेड के अंदर यहां पर आपको एक बहुत ही शानदार रैली भी देखने को मिल सकती है और इसकी शेयर प्राइस आपको हंड्रेड रुपीज़ तक भी जाते हुए देखने को मिल सकती है। तो एटलीस्ट अगर आपने शॉर्ट टर्म पर्पज से भी HFCL के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो 30 सितंबर 2021 तक आप अपनी पोजीशंस को 100% यहां पर कंटिन्यू कर सकते हैं।
बात कर ले TTML के बारे में तो TTML के अंदर लास्ट Trading सेशन में आपको लगभग साढ़े तीन परसेंट से लेकर पौने चार परसेंट तक की शानदार रैली देखने को मिली थी। हालांकि TTML का शेयर पिछले पांच Trading सेशन में लगभग सात परसेंट तक के रिटर्न्स यहां पर बनाकर दे चुका है, लेकिन अभी भी इस शेयर्स के अंदर आपको वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है, क्योंकि जैसा कि आपको पता है कि TTML के अंदर जिस न्यूज़ से इसे कनेक्ट किया जा रहा था, यानी कि सुपर ऐप से, तो सुपर ऐप की पेंडेंसी के कारण यहाँ पर TTML के शेयर्स के अंदर आपको वॉलेटिलिटी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। हालांकि अगर आपने TTML के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप डेफिनेटली यहाँ पर अगर आपने शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशंस बनाई थी तो आप यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग कर सकते हैं, और अगर आपने लॉन्ग टर्म का व्यू रखा है तो यहाँ पर सुपर ऐप की लॉन्चिंग तक आप इंतजार कर सकते हैं। TTML के भी जो फंडामेंटल्स नंबर्स हैं वो काफ़ी शानदार हमें जून क्वार्टर में देखने को मिले हैं। कंपनी बहुत ही शानदार तरीके से अपने लॉस को रिकवर करते हुए देखने को मिल रही है और इसी प्रोग्रेस से, इसी रफ्तार से अगर कंपनी अपने लॉस को रिकवर करती है तो आने वाले एक से दो क्वार्टर में आपको कंपनी का लॉस पूरी तरीके से रिकवर होते हुए देखने को मिल सकता है। बात करें IRCTC की, तो IRCTC के ऑलरेडी जो दो बड़ी अपडेट्स यहां पर आज ही के दिन निकल कर आई है वो ऑलरेडी मैं अपनी प्रीवियस वीडियो में आपके साथ शेयर कर चुका हूं। इस वीडियो में तो मैं सिर्फ आपसे IRCTC के जो फाइनल डिविडेंड कंपनी ने डिक्लेयर किया था 29 जून 2021 के दिन, उसके बारे में बात करने वाला हूं। IRCTC के फाइनल डिविडेंड के लिए अगर आप एलिजिबल होना चाहते हैं तो अब आपके पास आखिरी मौका है। जी हाँ दोस्तों, 21 सितंबर 2021 के पहले पहले तक अगर आप IRCTC के शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं, यानी कि कल ही का दिन आपके पास आखिरी मौका है। अगर आप IRCTC के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आप पाँच रुपये पर शेयर्स के फाइनल डिविडेंड के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। तो अगर आपने IRCTC के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो कल के दिन अपनी पोजीशंस को बिल्कुल भी स्क्वायर ऑफ मत करिएगा। अगर आप यहां पर अपनी पोजीशंस को स्क्वायर ऑफ कर देते हैं तो आप जो पाँच रुपये पर शेयर का डिविडेंड है जो कि कंपनी ने अनाउंस किया है उसके लिए एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। तो इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ध्यान रखिएगा और साथ ही साथ कल अपनी पोजीशंस को बिल्कुल भी स्क्वायर ऑफ मत करिएगा। चलिए दोस्तों, अब बात कर लेते हैं CDSL के बारे में, यानी कि central depository services limited. CDSL के अंदर लास्ट Trading सेशन में आपको दो परसेंट तक की गिरावट देखने को मिली है। हालांकि CDSL का शेयर पिछले पांच Trading सेशन में यानी कि लास्ट वीक में कोई शानदार परफॉर्मेंस देख, देखने को इसके अंदर नहीं मिली, बल्कि डेढ़ परसेंट तक की गिरावट ही हमें यहाँ पर देखने को मिली है। तो अब बात करें कि CDSL के अंदर क्या इंपॉर्टेंट अपडेट्स यहाँ पर निकल कर आई है, तो CDSL के अंदर पिछले एक महीने में जो आपको बारह परसेंट तक की शानदार रैली देखने को मिली है, लेकिन जैसा कि आपको पता है कि मार्केट ऑल टाइम हाई पर चल रहा है, इसके अंदर करेक्शंस आना पॉसिबल है। तो यहाँ पर अगर आपने खरीदारी कर रखी है, यानी कि CDSL के अंदर, तो डेफिनेटली आप बारह सौ नब्बे रुपये का सपोर्ट रखते हुए इस शेयर्स के अंदर अपनी पोजीशंस को कंटिन्यू कर सकते हैं, क्योंकि कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर तो बहुत ही स्ट्रांग है और जिस प्रकार से डीमेट अकाउंट ओपनिंग यहाँ पर ऑल ओवर इंडिया के अंदर हो रहे हैं और जैसा कि आपको पता है कि शेयर मार्केट कभी बंद नहीं होने वाला है, तो अल्टीमेटली कंपनी का बिजनेस कभी बंद नहीं होने वाला है। और अगर आप CDSL के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है आपने, तो आप यहाँ पर लॉन्ग टर्म व्यू से पंद्रह सौ रुपये का टारगेट भी लेकर चल सकते हैं। अब जिस शेयर्स की मैं यहाँ पर स्टॉक स्प्लिट की बात कर रहा हूँ, उसकी सबसे पहले ऑफिशियल अपडेट आपके साथ शेयर कर देता हूँ। आप देख सकते हैं कंपनी ने जो वन इस टू टेन के रेशो का स्प्लिट यहाँ पर अनाउंस किया है, जिसकी रिकॉर्ड डेट यहाँ पर कंपनी की तरफ से अनाउंस कर दी गई है, यानी कि 28 सितंबर 2021 इसकी रिकॉर्ड डेट रखी गई है, यानी कि 27 सितंबर 2021 तक अगर आप इस शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करते हैं तो डेफिनेटली वन इस टू टेन के रेशो के लिए आप स्प्लिट के लिए यहाँ पर एलिजिबल हो जाएंगे। तो यहाँ पर जिस शेयर के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, आइए उसके कुछ फंडामेंटल्स नंबर्स और लास्ट परफॉर्मेंस के बारे में भी जान लेते हैं। तो सबसे पहले अगर कंपनी के फंडामेंटल्स नंबर्स की बात करी जाए तो कंपनी ने जो रिसेंटली जून क्वार्टर के नंबर्स अपने डिक्लेयर किए हैं, नंबर्स बहुत ही शानदार हैं, जिसमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पर लगभग 71% की नेट प्रॉफिट के अंदर हमें ग्रोथ यहां पर देखने को मिल चुकी है। साथ ही साथ अगर आप कंपनी का मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखेंगे तो कंपनी जब से लिस्टेड हुई है तब से लेकर अभी तक चौदह हज़ार पाँच सौ छिहत्तर परसेंट तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स यहां पर अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दे चुकी है। जिस कंपनी की मैं बात कर रहा हूं उसका नाम है Indo Borax and Chemicals Limited. Chemical sector की ये कंपनी, और जैसा कि आपको पता है कि पिछले एक साल के अंदर केमिकल सेक्टर की कंपनियों ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस यहां पर बनाकर दिखाई है। और इंडो बोरेक्स की भी अगर बात करी जाए तो पिछले एक साल के अंदर लगभग चार सौ चौबीस परसेंट तक के मल्टी बैगर रिटर्न्स इस शेयर्स ने भी अपने शेयर होल्डर्स को बनाकर दिए हैं। तो इंडो बोरेक्स के अंदर अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो अट्ठाईस सितंबर दो हज़ार इक्कीस कंपनी की तरफ से वन इस टू टेन के रेशियो स्प्लिट के लिए यहाँ पर रिकॉर्ड डेट फिक्स करी गई है। यानी कि अगर आप स्प्लिट के लिए एलिजिबल होना चाहते हैं तो डेफिनेटली 27 सितंबर 2021 तक आपको अपने डीमेट अकाउंट के अंदर इंडो बोरेक्स का शेयर्स कंटिन्यू रखना होगा, यानी कि होल्ड करके रखना होगा। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। साथ ही साथ अगर आपने अभी तक हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।